अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। वीवर्स, आज हम बहुत ही खूबसूरत नेक डिज़ाइन बनाने लगे हैं, जिसकी लंबाई मैंने सात इंच ली है और इसकी चौड़ाई मैंने चार इंच ली है। दोनों तरफ सात इंच पर निशान लगाते हुए सीधी लाइन ड्रॉ कर ली है और सेंटर में एक इंच दो पॉइंट पर निशान लगाकर गले को गुलाई में शेप दे ली है। अब हम गले को कट कर लेंगे। एहतियात के साथ जो हमने निशान लगाया है, हम गले को गुलाई में शेप देते हुए कट कर लेंगे। ये देखिए व्यूअर्स, हमने गले को कट कर लिया है। इसकी शेप बिल्कुल गुलाई में आई है। और ये हमने कंट्रास्ट कपड़े की चौरस पट्टियाँ कट कर ली हैं, जिनकी लंबाई और चौड़ाई दो दो इंच है। इनको हमने डबल तकोन शेप देते हुए डिज़ाइन बनाना है कुछ इस तरह से। और इस पट्टी से हमने लूप्स तैयार करनी है। इसको कॉर्नर से पकड़ते हुए हम फोल्ड करेंगे सेंटर तक और फिर इसको एक लूप शेप देंगे। कुछ इस तरह से शेप आएगी इसकी। इसी तरह हम तमाम पट्टियों से लूप्स बना लेंगे। देखिए व्यूअर्स, हमने तमाम पट्टियाँ कट कर ली हैं। अब एक्स्ट्रा कपड़े पर हम गले को पेस्ट कर लेंगे। अब हम इसकी किनारी पर सिलाई लगा लेंगे। कपड़े को अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए हमने किनारी पर सिलाई लगानी है। इसी तरह हम तमाम सिलाई मुकम्मल कर लेंगे। ये देखिए, हमने सिलाई मुकम्मल कर ली है। अब एक सिलाई हमने बिल्कुल बुकरम के साथ लगानी है। एहतियात के साथ बुकरम के ऊपर सिलाई नहीं आनी चाहिए। गुलाई में शेप देते हुए हम एक सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए व्यूअर्स, हमने एक सिलाई लगा ली है बुकरम के बिल्कुल साथ। अब इन चौरस पट्टियों को तिकोन शेप देते हुए स्टिच करना है। इनको कुछ इस तरह से डबल तिकोन शेप देते हुए स्टिच करना है। स्टिच करते वक्त दोनों पट्टियों का रुख एक ही तरफ होना चाहिए और कलर का भी ख्याल रखें कि हमने ऊपर कौन सा कलर यूज़ किया है और नीचे कौन सा किया है, ताकि हमारी तमाम तिकोन्स एक जैसी बन सकें और तमाम तिकोन पर सिलाई भी बिल्कुल बराबर आनी चाहिए। इसी तरह हम तमाम पट्टियों को फोल्ड करते हुए तिकोन शेप देते हुए तैयार कर लेंगे। ये देखिए व्यूअर्स, हमने तमाम पट्टियों को तिकोन शेप दे ली है। अब हम एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे कुछ इस तरह से। ये देखिए, हमने तमाम तिकोन को कट कर लिया है। अब हमने लूप्स तैयार करनी है। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था, इसको सेंटर तक फोल्ड करते हुए हमने लूप्स की शेप देते हुए स्टिच कर लेना है कुछ इस तरह से। लूप्स तैयार करते वक्त सिलाई को थोड़ा छोटा कर लें। ये देखिए, हमने लूप्स को स्टिच कर लिया है। इसकी शेप कुछ इस तरह से आई है। इसी तरह हम तमाम पट्टियों को लूप शेप देते हुए स्टिच कर लेंगे। ये देखिए व्यूअर्स, हमने स्टिच कर लिया है। अब हम एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे।
ये देखिए, हमने तमाम लूप से एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लिया है। ये देखिए व्यूअर्स, जो हमने बुकरम के बिल्कुल साथ सिलाई लगाई थी, इस पर हम तो कोन की सीधी साइड रखते हुए स्टिच कर लेंगे। हमने एक तो कोन और दो लूप्स रखते हुए स्टिच करने हैं। दोनों लूप्स बिल्कुल बराबर रखते हुए स्टिच करना है ताकि हमारी डिज़ाइनिंग में लूप्स की शेप बिल्कुल बराबर आए, छोटी बड़ी ना आए। इसी तरह हमने दो लूप्स और फिर आगे एक तो कोन अटैच करनी है गले पर। ये बहुत ही खूबसूरत नेक डिज़ाइन तैयार होगा। हमने बिल्कुल गुलाई में ही शेप देते हुए इनको स्टिच करना है, जैसे कि हमारे गले की सिलाई गुलाई में आई हुई है उसी पर रखते हुए अटैच करना है। इसी तरह हमने दो लूप्स और एक तो कोन को रखते हुए तमाम गले पर अटैच कर लेना है। ये देखिए व्यूअर्स, हमने तमाम लूप्स और तकोन को अटैच कर लिया है। अब हमने शर्ट की सीधी साइड पर गले की सीधी साइड को रखते हुए सेंटर में एक सिलाई लगा लेनी है ताकि हमारा गला बिल्कुल सेंटर में आए। ये देखिए व्यूअर्स, अब हमने बुकरम के बिल्कुल साथ एक सिलाई लगा लेनी है गुलाई में शेप देते हुए। इस तरह हम अपने गले की सिलाई को मुकम्मल कर लेंगे। ये देखिए व्यूअर्स, हमने सिलाई लगा ली है। अब हम एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। बिल्कुल एहतियात के साथ कट करें, हमारी बुकरम नहीं कट होनी चाहिए। ये देखिए, हमने गले को कट कर लिया है। अब एक्स्ट्रा कपड़े पर छोटे-छोटे कट लगा लेंगे और इसको सीधी तरफ फोल्ड करते हुए प्रेस कर लेंगे। ये देखिए व्यूअर्स, हमने गले को अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए किनारी पर एक सिलाई लगा ली है और इसकी खूबसूरती के लिए हमने पर्ल्स और बीड्स का यूज़ किया है, जिससे इसकी फिनिशिंग बहुत ही अच्छी आई है। ये देखिए, ये हमारे गले की फाइनल लुक कुछ इस तरह से आई है। ये बहुत ही खूबसूरत नेक डिज़ाइन तैयार हुआ है।
फ्रेंड, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तब तक दीजिए इजाज़त, अल्लाह निगहबान।